नमस्कार, Balaghat News देख रहे हैं आप, मैं हूं Yamlesh Vanjari. लगातार जिले के जंगलों में आग लगने की सूचनाएं मिल रही है। कई ऐसे लोकेशंस है और स्पॉट है जिनमें भीषण आग लगी हुई है। आखिरकार यह आग कहां तक फैली हुई है और इससे क्या कुछ वन्य जीवों और वनसंपदा को नुकसान हो सकता है, आइए समझने का प्रयास करते हैं इस विशेष रिपोर्ट में। लगातार सूचनाएं दे रहे थे लोग कि जंगलों में भीषण आग लगी हुई है। इसी को लेकर आज हम वन परिक्षेत्र Balaghat के इस जंगल में पहुंचे हैं, जहां पर आप देख सकते हैं कि पूरा जो जंगल है आग की चपेट में है इस वक्त, चाहे लवगुर रेंज हो सामने में या फिर वन परिक्षेत्र Balaghat की रेंज हो, इन दोनों ही रेंज में इस वक्त सबसे ज़्यादा आग लगी हुई है जंगलों में। और इस आगजनी की वजह से वनसंपदा और जीवों को भी भारी नुकसान होने का अनुमान है। फिलहाल ऐसी कहीं से भी सूचनाएं नहीं मिली है कि वन्य जीवों को कितना कुछ नुकसान हुआ है, लेकिन जाहिर सी बात है जब जंगल में आग लग जाती है तो यह आग पर काबू पाना मुश्किल हो जाता है और जब मुश्किल बढ़ जाती है तो कहीं ना कहीं इससे वन्य प्राणियों के जीवन पर भी बुरा असर देखने मिलता है। हमने आज Balaghat वन परिक्षेत्र के अधिकारी धर्मेंद्र बिसेन से जब इस मसले पर चर्चा की तो उन्होंने आगजनी के पीछे मुख्य तीन वजह बताई। एक तो लोगों की लापरवाही से घटनाएं हो जाती है, दूसरी चीज़ें इस वक्त महुआ का सीजन चल रहा है, महुआ चुनने के लिए अधिकांश जो लोग हैं जंगलों में जाते हैं, जहां पर पेड़ों की पत्तियां जो होती है नीचे गिरी हुई महुआ चुनने के लिए उन पत्तियों को इकट्ठा कर आग लगा देते हैं और इसके बाद यह जो पत्तियों में लगी हुई आग होती है ये कहीं ना कहीं जंगल में भटक जाती है या जंगल की ओर अपना रुख कर लेती है। ऐसी स्थिति में भीषण आग लग जाती है और इसी का यह परिणाम है कि ज़िले में जो है बड़े पैमाने पर इस वक्त आग लगी हुई है। हालांकि आग को बुझाने के भी निरंतर प्रयास चल रहे हैं। वन परिक्षेत्र अधिकारी धर्मेंद्र बिसेन ने हमें जो बताया उसके अनुसार आज जब हम आ, वन परिक्षेत्र Balaghat के अंतर्गत जिस जंगल पर इस वक्त मौजूद है, यहाँ पर भी कुछ कर्मचारी जो है फा, Forest विभाग के आग बुझाने का काम कर रहे हैं, लाइन कटाई का काम कर रहे हैं। इनसे हम चर्चा कर लेते हैं, समझ लेते हैं कि आखिरकार कितनी भयावह यह आग लगी हुई है और किस तरह से रोकथाम के प्रयास उनकी ओर से चल रहे हैं। कौन है बीट गार्ड?
आप क्या है, बीट गार्ड है? क्या नाम आपका?
दिनेश मरावी।
दिनेश से बताएंगे कब से ये आग लगने की घटनाएं लगातार मिल रही है और कितना आप लोग प्रयास कर रहे हैं?
अब हम तो सुबह से ही बुझा रहे हैं, प्रयास जारी है बुझाने के लाइन का।
कहाँ कहाँ तक आग लगी हुई है, क्या कितने पॉइंट में आग लगी हुई, क्या जानकारी आपके पास?
दो तीन पॉइंटों में आग लगी हुई है
हम्म,
और प्रयास है बुझाने का और कर रहे हैं।
अच्छा, आज कितनी लाइनें आप लोगों ने काटी है आग को काबू पाने के लिए?
अब बहुत लाइन काटी है, ये तो अनुमान नहीं लगा सकते हमने।
जी, हम्म। तो क्या लगता है कहाँ कहाँ तक फैली है, केवल बालाघाट रेंज में ही है क्या सभी रेंज में है?
अब अब सभी रेंजे में है।
हम्म।
अब हम तो यहाँ अपना कर ही रहे हैं।
इससे क्या क्या नुकसान का अनुमान है आप लोगों को, कितना नुकसान हो सकता है?
अब नुकसान अब
बीट गार्ड है ना आप, क्या नाम?
जी दिनेश मरावी।
तो दिनेश मरावी बीट गार्ड है। ये खैर अभी अनुमान नहीं लगा पा रहे हैं कि कितनी आगजनी की वजह से नुकसान का अनुमान है, ये बिल्कुल भी नहीं लगा पा रहे। लेकिन इनका कहना है जैसे उनके अधिकारियों की ओर से निर्देश मिले हैं उन्हें, उन निर्देशों के परिपालन में वे निरंतर बालाघाट रेंज के अंतर्गत आने वाले जंगलों में लाइन कटाई करके आग पर काबू पाने का प्रयास कर रहे हैं। फिलहाल इन्होंने हमें यह बताया है कि आग जो है बड़ी तेज़ी से फैलती जा रही है। वन परिक्षेत्र बालाघाट हो या फिर लवगुर की रेंज हो या फिर अन्य रेंज जो भी इससे जुड़ी हुई रेंज है, इन सभी रेंजों में लगातार आग की घटनाएं निरंतर बढ़ रही है। आग लगने की क्या कुछ मुख्य वजह है और इसको बुझाने के लिए क्या कुछ प्रयास चल रहे हैं, ये आगे हम वन परिक्षेत्र अधिकारी बालाघाट धर्मेंद्र बिसेन से बात करेंगे इस विषय पर।
देखिए, हर दिन कुछ ना कुछ फायर पॉइंट हमें सैटेलाइट के माध्यम से मिलते ही रहते हैं। इसके लिए एक फायर अलर्ट मैसेजिंग सिस्टम बना हुआ है, जिसमें कोई भी एनरोल हो जाता है या उसमें जो है वो अपना नाम दर्ज कराता है तो उससे मैसेज के माध्यम से प्राप्त हो जाता है कि आपके क्षेत्र में इस पॉइंट पे, इस कोऑर्डिनेट पे आग लगी हुई है। और एज अ रेंज ऑफिसर मैं जो है वो अपने परिक्षेत्र के वन अमले को इस बारे में बताता हूँ कि आपके यहाँ पे आग लगी हुई है और यहाँ पे एक मैंने लोकल कंट्रोल रूम बनाया हुआ है, जिसमें कि Forest ऑफिस में बैठा हुआ कर्मचारी ये तत्संबंधित बीट गार्ड को और परिक्षेत्र सहायक को बताता है कि आग बुझाने के लिए तुरंत अमले को रवाना करें। वन समिति के कोई सदस्य जो हों वहाँ पे उपलब्ध, उनके माध्यम से भी आग बुझाएं। इसके अलावा हमारे वरिष्ठ जो अधिकारी हैं, एसडीओ साहब हैं, डीएफओ साहब हैं, समय समय पे क्षेत्र में जाते हैं और स्वयं जो है वो आग बुझाने का भी काम करते हैं और मार्गदर्शन भी देते हैं। इसके लिए मुख्य वन संरक्षक महोदय द्वारा भी निर्देश दिए जाते हैं और क्षेत्र का भ्रमण किया जाता है।
महोदय जो विफल हो जाते हैं, क्या वजह मानते हैं इसके पीछे, ये जो प्रयास होता है?
आ, आग को नियंत्रित करने के लिए पूर्व में ही जो है वो फायर लाइन काट दी जाती हैं। क्षेत्र को जो है विभिन्न ब्लॉक में बांट दिया जाता है ताकि अगर आग कहीं लगे तो वो जो है उस पर्टिकुलर क्षेत्र को ही नुकसान पहुंचाए, उससे आगे ना बढ़े। और ब्लॉक काटने से उसमें फ़ायदा भी होता है, पर कई बार ये होता है कि आग जो है वो उस ब्लॉक से भी जो है कूद करके दूसरी जगह पे चली जाती है तो नुकसान हो जाता है। इसमें चांसेस रहते हैं दस परसेंट बीस परसेंट ऐसे केसेस में होता भी है, परंतु फायर लाइन काटने से फ़ायदा भी हमें होता है।
इस वक्त मैं बंजारी घाटी में मौजूद हूँ और ये बालाघाट ज़िले की हाईएस्ट घाटी इसे माना जाता है। अक्सर लोग यहाँ पे सेल्फी के लिए आते हैं, जो आवाजाही करने वाले लोग हैं अक्सर इसी पॉइंट के आसपास इर्द गिर्द जो है अपनी फ़ोटो खिंचवाते हैं, यहाँ के नज़ारे को कैद करते हैं। लेकिन आज यहाँ का जो नज़ारा है काफ़ी बदला हुआ है। आप मेरे पीछे लगातार वन्य प्राणियों की आवाज़ सुन सकते हैं। मोर है, चीतल है, इनकी लगातार आवाज़ें पीछे से आ रही है। किस तरह से वो परेशान है जंगल में लगी हुई आग की वजह से। हम आपको निरंतर बता रहे हैं अपनी खबर के माध्यम से कि बालाघाट में कई ऐसे पॉइंट है, दर्जन भर पॉइंट इस समय लोकेशंस पता किए गए हैं जिनमें भीषण आग लगी हुई है और इस आगजनी की वजह से वनसंपदा को तो भारी नुकसान हो ही रहा है, साथ में वन्य जीवों की भी जो है मुश्किलें बढ़ गई है। लगातार हमें पीछे से वन्य जीवों की आवाज़ें सुनने मिल रही है, जिसमें मोर है, पक्षी है और अन्य वन्य जीव, चीतल है, तेंदुए है, इनकी लगातार आवाज़ें सुनने मिल रही है। वो लगातार भीषण लगी हुई आग की वजह से परेशान है, चित्कार रहे हैं और अपनी आवाज़ें निकाल कर लगातार वो ये ब, ब, अपनी पीड़ा को वो दर्शाने का प्रयास कर रहे हैं कि उन्हें आखिरकार इस आग की वजह से कितनी कुछ परेशानी हो रही है। जब वन्य प्राणियों को इस कदर अगर नुकसान हो रहा है या वो कहीं परेशानी में है तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जंगलों में रहने वाले अन्य जीव उनकी क्या कुछ स्थिति होगी। तो कहीं ना कहीं आगजनी की लगातार घटनाएं बालाघाट ज़िले में इस समय देखने मिल रही है और इन घटनाओं की वजह से वन्य जीवों और वनसंपदा पर भारी नुकसान होने का अनुमान है। फिलहाल हम बालाघाट की सबसे हाईएस्ट घाटी माने जाने वाली लवगुर और बंजारी घाटी के बीच में मौजूद है। अक्सर यहाँ पर लोग जो है सेल्फी पॉइंट के तौर पर यहाँ पे इर्द गिर्द अपनी फ़ोटो खिंचवाने के लिए पहुँचते हैं। इसी पॉइंट से आप नज़ारा देख सकते हैं। मैं आपको अपने कैमरामैन से चाहूँगा कि आप ये तस्वीरें दिखाएं कि किस तरह से ये आग लगी हुई है। तो ये तमाम तस्वीरें इस वक्त आप बंजारी और लवगुर घाटी के बीच में जो खाई है, ये घाटी है, यहाँ पर देख रहे हैं भीषण आग यहाँ पर लगी हुई है। हालांकि कुछ दूरी पर Forest विभाग की ओर से लाइन कटाई की गई है, जिसका आप नज़ारा देख सकते हैं कि कैसे एक सीधी लाइन आग की जो है दोनों ओर लगी हुई है, जिसकी वजह से यहाँ पर आग अभी फ़िलहाल थम सकती है, ये अनुमान हम लगा सकते हैं, लेकिन कह नहीं सकते क्योंकि जंगल की आग जिसे दावानल कहा जाता है ये काफ़ी भयंकर होती है। जब एक बार इसकी चिंगारी उड़ जाती है तो पूरे जंगल को तहस नहस कर देती है। तो कुछ इस तरह की स्थिति और आलम लगातार बालाघाट में बना हुआ है। हम यह नहीं कहते कि फॉरेस्ट विभाग की ओर से आग को बुझाने के लिए प्रयास नहीं किए जाते होंगे। फॉरेस्ट को लगातार सरकार की ओर से अच्छा खासा बजट मिलता है। आग से पर काबू पाने के लिए लाइन कटाई का काम हो या फिर आग को बुझाने के प्रयास हो, कर्मचारियों के माध्यम से निरंतर चलते रहते हैं। इसके बावजूद पिछले दो सालों से लगातार बालाघाट में जो है आगजनी की घटनाएं कम होने का नाम नहीं ले रही है और ये घटनाएं साफ तौर पर दर्शाती है कि बालाघाट के लोग भी और नागरिक जो जंगलों में रहने, रहने वाले लोग हैं वे कहीं न कहीं लापरवाही बरत रहे हैं। इस लापरवाही की वजह से ही इस तरह की घटनाएं जंगलों में देखने मिल रही है। अक्सर इन दिनों में महुआ चुनने वाले जो लोग होते हैं वे महुआ पेड़ के नीचे पत्तों को जमा करके आग लगा देते हैं और यह आग कब चिंगारी यहाँ से भड़क कर जंगलों को पूरी अपने चपेट में ले लेती है, इसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। क्या नाम आपका?
मोहम्मद आरिफ खान।
मोहम्मद, कहाँ से आ रहे हो आप लोग इस वक्त?
हम लोग बैयर से आ रहे हैं। एक्चुअली मैं सिविल इंजीनियर हूँ। मेरा काम सर्वे का था बैयर में एक स्कूल का।
अच्छा मोहम्मद, बताएंगे, मैं जहाँ पर मौजूद हूँ आप भी यहाँ पे आ रहे हैं, काफ़ी आप मुझे टकरा गए, मैं आपसे चर्चा कर रहा हूँ एक आम नागरिक एज ए सिटीज़न होने के नाते, इस देश के नागरिक होने के नाते, जिस तरह से जंगलों में आग लगी हुई है, कितना नुकसान इसका पर्यावरण पर देखने मिल सकता है, वन्य जीवों पर?
एक्चुअली ये जो जगह कहलाती है हमारी बालाघाट की जन्नत कहलाती है। अ, अभी आप भी सुन रहे होंगे कि यहाँ की मोर के चिल्लाने की आवाज़ आ रही थी, यानी पूरे जंगली जानवर है और बालाघाट सिटी मेन चीज़ टाइगर की सिटी के नाम से जानी जा रही और हमारा जंगल ऐसा जल रहा है तो हम तो कुछ कर भी नहीं पा रहे।
लेकिन एक आम नागरिक होने के नाते अगर जंगलों में आगजनी की घटनाएं जिन लोगों की वजह से कारित होती है घटनाएं, इनके बारे में क्या कुछ कहना चाहेंगे?
इनको थोड़ा सा सुझाव करना चाहिए या फॉरेस्ट वालों को कार्रवाई करना चाहिए। जब इन लोग नहीं सुन रहे तो कुछ ना कुछ ऑब्जेक्शन होना चाहिए, इनके ऊपर कार्रवाई होना चाहिए।
तो निश्चित ही आरिफ खान ने ये बताया है कि वनों में अगर आग लगी हुई है तो इससे केवल वनों को नुकसान नहीं होता है, वन्य जीवों को नुकसान होता है और पर्यावरण को भी बड़े पैमाने पर नुकसान होता है। इससे हर जीव जो है प्रभावित होता है, चाहे इंसान हो या फिर वन्य जीव या फिर पालतू जीव, सभी को इसका नुकसान होता है, ये कहना है इनका। और इनका साफ तौर पर कहना है कि ऐसी अगर घटनाएं कोई कारित करता है तो उसे देखने के बाद में हर किसी को एक जिम्मेदारी पूर्वक उसे रोकने का प्रयास करना चाहिए और फॉरेस्ट विभाग को तो ऐसी घटनाओं को लेकर तत्काल कार्यवाही करना चाहिए। भारतीय संविधान का आर्टिकल 48 ये भी यही कहता है कि अगर कहीं पर पर्यावरण को नुकसान पहुंच रहा है या वन्य जीवों को नुकसान पहुंच रहा है तो लोग भी अपना नैतिक और नैतिक कर्तव्यों का पालन करते हुए ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए प्रयास करें। तो उम्मीद करते हैं इस रिपोर्ट को देखने के बाद कि आप भी ऐसी घटनाओं से सबक लेंगे और पर्यावरण और वन्य जीवों की रक्षा के लिए आगे आएंगे और फॉरेस्ट विभाग का सहयोग करेंगे। हम यह भी उम्मीद करते हैं कि जिस फॉरेस्ट अमले के ऊपर में अक्सर लापरवाही के आरोप लगते रहते हैं, Forest के कर्मचारी और अधिकारी भी ऐसी घटनाओं के प्रति सजग रहे और इन घटनाएं होने से पहले ही इन पर जो है प्रयास करें आग पर काबू पाने के, ताकि हमारा जो जंगल है, हमारा जो वन्य जीव है, जिनकी वजह से हम सब है, पर्यावरण है, ये सब सुरक्षित रह सके और अच्छे वातावरण में हर इंसान सांस ले सके, हर वन्य प्राणी सुरक्षित महसूस कर सके। Balaghat News के लिए Yamlesh Vanjari.